नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है। देखिए, शॉर्ट नोट्स की जो सीरीज चल रही है इंडियन नेशनल मूवमेंट की, उसका लेक्चर नंबर उनतीस है, ट्वेंटी नाइन है। आज हम Nehru Report की बात करने वाले हैं मेरे बच्चों। 1928 का ये मामला है। इससे पहले आपने क्या पढ़ा वो सारी चीज़ें आप क्लियर कर लीजिए तो ही आगे बढ़िए, तो सब कुछ आपके लिए बहुत आसान हो जाएगा। इससे पहले बच्चों आपको अगर याद हो, साइमन कमीशन आपने पढ़ा था। साइमन कमीशन क्यों आया था? हमारे लिए एक तरीके से कह सकते हैं संविधान बनाने के लिए, या कह सकते हैं कि 1919 का जो कानून था उसमें क्या सुधार और करने चाहिए, ये सब समीक्षा करने के उद्देश्य से भारत में आया था। सात लोगों की कोई टीम थी, लेकिन कोई भी इंडियन नहीं था, इसलिए हम विरोध कर रहे थे। जब हम विरोध कर रहे थे जोरों शोरों से, तो उस समय जो भारत सचिव थे लॉर्ड बर्कनहेड, ये है लॉर्ड बर्कनहेड। लॉर्ड बर्कनहेड को गुस्सा आया, उन्होंने हमें चैलेंज दे दिया कि भैया हम आपके लिए एक तो कानून ला रहे हैं और आप उसको तवज्जो नहीं दे रहे हैं, विरोध कर रहे हैं। अगर आप में हिम्मत है तो आप ही कानून बना के दिखाइए, आप ही ऐसा कानून बना कर दिखाइए, संविधान बना कर दिखाइए जिसमें भारत के जितने भी पार्टियां हैं, जितने भी दल हैं, वो सब इस पे मंजूर हो जाएं। तो हमने क्या किया, हमने इस, अ, चैलेंज को एक्सेप्ट कर लिया, हमने इस चैलेंज को एक्सेप्ट कर लिया और एक री-, एक, अ, टीम तैयार की। कांग्रेस ने इस चुनौती को स्वीकार कर लिया, एक टीम तैयार की, मोतीलाल नेहरू, ठीक है, मोतीलाल नेहरू की अध्यक्षता में एक टीम तैयार की जिसे मोतीलाल नेहरू समिति कहा गया। बम्बई में सबसे पहले सर्वदलीय बैठक हुई और तय हुआ कि मोतीलाल नेहरू की अध्यक्षता में एक समिति का गठन किया जाएगा जो एक ऐसा संविधान बनाएगी जिसमें सभी पार्टियां राजी हो जाएंगी। तो इसमें अध्यक्ष मोतीलाल नेहरू थे, सदस्य अली इमाम, सुभाष चंद्र बोस, तेज बहादुर सप्रू और भी थे, लेकिन बाद में जवाहरलाल नेहरू को भी आमंत्रित किया गया और उन्हें सचिव बना दिया गया। शुरुआत में जवाहरलाल नेहरू उपस्थित नहीं थे उसमें, बाद में इनको बुलाया गया। Madhav Shri Hari Aney, Mangal Singh, Shoaib Qureshi, G R Pradhan, M R Jayakar, ये सभी इसके सदस्य थे। और फाइनली Nehru Report को तैयार कर दिया गया और 10 अगस्त 1928 तक ये रिपोर्ट तैयार हो गई। इसमें क्या-क्या बातें थी इस Nehru Report में, वो एक बार समझ लेते हैं। इसमें मुख्य तौर पर कहा गया था कि भारत को डोमिनियन स्टेटस का दर्जा दिया जाए, जैसे आयरलैंड को दिया गया है, कनाडा को दिया गया है, ऑस्ट्रेलिया को दिया गया है। ये बात Nehru Report की जो सबसे पहली बात यही थी, डोमिनियन स्टेटस का दर्जा। इसी बात को लेकर कांग्रेस में ही घमासान मच गया। जवाहरलाल नेहरू, सुभाष चंद्र बोस जैसे जो नए खून वाले सदस्य थे, उन्होंने इसको नामंजूर कर दिया। क्या आप डोमिनियन स्टेटस लगा रखे हो भाई? अब हमको पूरी तरीके से स्वतंत्रता चाहिए। तो पहली बात, Nehru Report को कांग्रेस के अंदर ही अस्वीकार कर दिया गया, हालाँकि मना लिया गया, लेकिन जो है तीखे तेवर आने शुरू हो गए। उनका मानना था, जवाहरलाल नेहरू, सुभाष चंद्र बोस जैसे लोगों का मानना था कि हमें पूरी तरीके से आज़ादी चाहिए, जबकि डोमिनियन स्टेटस क्या होता है? डोमिनियन स्टेटस होता है कि हम शासन तो खुद चलाएँगे, लेकिन हम किसके अधीन रहेंगे? ब्रिटिश पार्लियामेंट के अधीन रहेंगे, उसी के इशारों पर हम शासन चलाएँगे। और यहाँ Nehru Report में कहा गया कि केंद्र और राज्य दोनों में उत्तरदायी सरकार का गठन होना चाहिए। उत्तरदायी सरकार का गठन, जैसे आज सरकार है, उत्तरदायी सरकार है ना, उस प्रकार सरकार का गठन होना चाहिए। मतलब जैसे हमारे द्वारा जो चुने गए प्रतिनिधि हैं वो सरकार से प्रश्न पूछ सकते हैं, या कहा जाए सरकार के जो लोग हैं वो उनके प्रति उत्तरदायी हैं। पंथ निरपेक्ष राज्य का गठन किया जाए, देश पंथ निरपेक्ष हो या धर्म निरपेक्ष हो। संयुक्त निर्वाचन हो भैया, ये जो पृथक निर्वाचन वाली प्रणाली है ना, इसको समाप्त कर दीजिए, इसको समाप्त कर दीजिए। ये बेहतरीन नोट्स के माध्यम से पढ़ा रहा हूँ, कम समय में अधिक जानकारी आपको मिल जाएगी। ये अगर नोट्स चाहिए तो एप्लीकेशन पर आप ले सकते हैं, या seven triple eight double seven four two four five पर भी आप नोट्स पा सकते हैं मेरे बच्चों। तो ये नोट्स आप ले लीजिएगा, बहुत बेहतरीन आपके लिए हो जाएँगे। इस पर कांटेक्ट करके, या SHRI education एप्लीकेशन को इंस्टॉल कर लीजिएगा, SHRI education एप्लीकेशन को। भाषा के आधार पर प्रांतों का गठन होना चाहिए, ये भी कहा गया। अल्पसंख्यकों को आरक्षण मिलना चाहिए, ठीक है, लेकिन ये आरक्षण कैसा हो? पृथक निर्वाचन प्रणाली वाला ना हो। अल्पसंख्यकों की संस्कृति का संरक्षण किया जाना चाहिए। सिंध को बॉम्बे से अलग कर देना चाहिए। पहले क्या था, ये सिंध बॉम्बई प्रेसिडेंसी के अधीन था, तो इसमें कहा गया सिंध को बॉम्बे से अलग कर देना चाहिए। और यहाँ पर 19 प्रकार के मौलिक अधिकारों की भी बात की गई। कुछ मौलिक अधिकार जैसे कानून के समक्ष समता का अधिकार, प्राथमिक शिक्षा निशुल्क का अधिकार, धार्मिक स्वतंत्रता का अधिकार, संपत्ति का अधिकार पहले इन्होंने कहा था मौलिक अधिकार में होना चाहिए। आज संपत्ति का अधिकार मौलिक अधिकार में नहीं है, लेकिन शुरुआत में ये था। संघीय शासन व्यवस्था जिसमें भारत के जो राज्य होंगे वो भी और देसी रियासतें भी शामिल होंगी, इनको मिलाकर एक संघ बनाया जाना चाहिए। इसके अलावा संसदीय प्रणाली होनी चाहिए केंद्र में, जिसमें दो सदन होने चाहिए, एक निम्न सदन एक उच्च सदन। जैसे आज लोकसभा है और राज्यसभा है। निम्न सदन में 500 सदस्य होने चाहिए कम से कम, उच्च सदन में 200 सदस्य होने चाहिए। और निम्न सदन के सदस्यों का चुनाव प्रत्यक्ष चुनाव होना चाहिए, आम जनता इसको चुने। और अप्रत्यक्ष चुनाव प्रणाली उच्च सदन के लोगों का हो, जैसे राज्यसभा के सदस्य चुने जाते हैं। और अंतिम अपीली जो न्यायालय है, सुप्रीम कोर्ट कह सकते हैं, वो इंडिया में होना चाहिए। इससे पहले ये ब्रिटेन में था प्रीवी काउंसिल के नाम से।
अवशिष्ट शक्तियाँ केंद्र के पास होनी चाहिए, ये यहाँ का कहा गया। मतलब आप जानते हैं संघीय सूची के विषय है, राज्य सूची है, समवर्ती सूची है, लेकिन ऐसे विषय जो इन तीनों में नहीं शामिल हैं वो अवशिष्ट विषय कहलाते हैं, उन पर कानून बनाने का अधिकार केंद्र को मिलना चाहिए। ये अवशिष्ट शक्तियाँ कहा गया केंद्र के पास होनी चाहिए। और Nehru Report आ तो गई, ये सारी बातें थी, इसके विरुद्ध प्रतिक्रिया सबसे पहले कांग्रेस के अंदर घमासान मच गया। जवाहरलाल नेहरू, सुभाष चंद्र बोस जैसे युवा कांग्रेसी जो नेता थे, इन्होंने कहा डोमिनेंट स्टेटस नहीं होना चाहिए। हालाँकि इनको मनाया गया, इनको मनाया गया और बोला गया बस एक वर्ष का समय दीजिए, अगर एक वर्ष में ये लोग नहीं मानते हमारी बात तो हम पूर्ण स्वराज की मांग करने वाले हैं, ये कह दिया गया। ठीक है। और जिन्ना ने भैया इसको तो अस्वीकार कर दिया, जिन्ना ने अस्वीकार कर दिया। आपको याद है बर्कनहेड ने क्या कहा था, भारत सचिव ने, उसने कहा था ये Nehru Report तभी मानी जाएगी जब सब लोग सहमत होंगे, यहाँ पर कोई सहमत ही नहीं है। जिन्ना ने कहा हम इस रिपोर्ट को नहीं मानेंगे और उन्होंने उन्नीस सौ उनतीस में चौदह डिमांड कर दी, उन्होंने अपना संविधान बना दिया जिसमें चौदह डिमांड थी। अगला टॉपिक हमारा जिन्ना की चौदह सूत्री मांगे हैं, बहुत इंटरेस्टिंग हो जाएगा, क्या-क्या डिमांड थी वो हमें समझना है। बहुत कम समय में मैं आपको पढ़ाने का प्रयास कर रहा हूँ। इसके बाद 1928 में ही कांग्रेस का कलकत्ता अधिवेशन दिसंबर में होता है, मोतीलाल नेहरू की अध्यक्षता में। यहाँ पर जवाहरलाल नेहरू, सुभाष चंद्र विरोध करते हैं कि भैया आपने जो Nehru Report प्रस्तुत की है उस रिपोर्ट में डोमिनेंट स्टेटस जो मांगा गया है वो हमें मंजूर नहीं है। लेकिन गांधी जी ने समझाया इनको कि गांधी जी ने कहा कि भैया आप लोग बस एक वर्ष का समय दीजिए, एक साल का समय दीजिए, अगर सरकार ने Nehru Report को नहीं माना तो हम आपसे वादा करते हैं कि एक साल के बाद जैसा आप कहोगे वैसी बातें हम करेंगे, मतलब हम पूर्ण स्वराज की मांग करेंगे। और ऐसा हुआ भी। उन्नीस सौ उनतीस में लाहौर में अधिवेशन हुआ था, तो पहली बार कांग्रेस ने पूर्ण स्वराज की मांग की और तीस आपका छब्बीस जनवरी 1930 को पूर्ण स्वतंत्रता दिवस या पूर्ण स्वराज दिवस भी मनाया गया। यही कारण है कि 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को हमारा संविधान लागू हो गया था, लेकिन लागू 26 जनवरी 1950 को हुआ। ये 26 जनवरी का महत्व 1930 से ही महत्वपूर्ण हो गया था, इसी कारण से। ठीक है, ये हो गया पूरी बात, ये पूरी कहानी हो गई। इसके बाद अगले वीडियो में जिन्ना का चौदह सूत्रीय डिमांड जो है वो हम पढ़ेंगे बच्चों, सारी चीज़ें आपके क्लियर हो जाएँगी। ये चौदह डिमांड बहुत इंटरेस्टिंग है। तो Nehru Report क्या आपको लगता है अंग्रेज मान पाएँगे? नहीं मानेंगे। क्यों? क्योंकि इसमें जो कंडीशन है वो पूरी नहीं हुई। अगर हो भी जाती तब भी अंग्रेज इतने दगाबाज थे वो नहीं मानते।
सर्वदल सहमत कहाँ हो पाए? जिन्ना ने अपना अलग संविधान बना दिया। चौदह सूत्रीय मांगे, इतनी इंटरेस्टिंग है भैया, अगले वीडियो में मैं आपको बताऊंगा। कम समय में अधिक जानकारी देने का प्रयास कर रहा हूँ। SHRI education एप्लीकेशन पर ये नोट्स आप जरूर ले लीजिएगा, या आप कांटेक्ट कर लीजिए हमारे नंबर पर seven triple eight double seven four two four five हमारा नंबर है। थैंक यू बच्चों।